Hello friends, welcome to Bijal's kitchen. आज मैं बहुत ही Healthy recipe लाई हूँ, makhana bhel. जी हाँ, भेल का नाम सुनते ही मुँह में पानी आ गया ना। ये देखिए, ये बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है। इसमें खट्टा, तीखा, मीठा सारे स्वाद है और वो भी हेल्दी इंग्रेडिएंट के साथ। तो चलिए जल्दी से इसे बनाते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाएँ और बेल आइकन भी दबाएँ ताकि नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचते रहे। सबसे पहले हम मखानों को ड्राई रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल मखाने लिए हैं। इसे रोस्ट करने में हम कोई भी फैट का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो, तो इसे मैं पैन में डाल देती हूँ। इसे लगातार चलाते हुए स्लो हीट पे हम रोस्ट कर लेंगे। अब मखाने रोस्ट हो चुके हैं। ये देखिए, जब अच्छे से रोस्ट हो जाते हैं तो क्रिस्पी बन जाते हैं। मैंने इसे एक मिक्सिंग बोल में ले लिया है। सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। अब डालेंगे एक बारीक कटा हुआ boiled potato. अब ये एक बारीक कटा हुआ कच्चा आम ऐड कर लिया। एक चम्मच chaat masala ऐड कर लेंगे और ये डाल दिया काला नमक। अब इसमें इमली की मीठी चटनी डालेंगे। घर में जो खजूर इमली की चटनी बनाते हैं, ये वही चटनी है। अब ऐड करेंगे हरी चटनी। इसमें मैंने हरा धनिया, पुदीना, अदरक, हरी मिर्च, नींबू और नमक डालकर पीस लिया है, तो इसे हम ऐड करेंगे। इसे मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें अनार के दाने डालेंगे और डालेंगे बारीक सेव, जिसे nylon sev भी कहा जाता है। इसे मिक्स कर लेते हैं। तो अब हमारी स्वादिष्ट makhana bhel तैयार है। अगर आप weight loss कर रहे हैं और कुछ चटपटा भी खाना है तो आप यह रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और आपको यह कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।